नमस्कार दोस्तों, Stream of Dream चैनल आप सबका स्वागत करता है। आज बात होगी दिवाली के बम्पर ऑफर की। आप सबको सबसे पहले हैप्पी दिवाली। और बात होगी IRCTC की, यानी कि Indian Railway Catering and Tourism Corporation Limited. बहुत ही धांसू कंपनी है, आप सबको पता है इस कंपनी के बारे में, क्योंकि इंडिया का लगभग 80 से 90% लोग ऐसे रहते हैं जो कि रेलवे के थ्रू ही ट्रैवल करते हैं। तो ए, जो भी बंदा रेलवे के थ्रू एक बार या दो बार ट्रैवल भी कर चुका है उसको पता होगा भी IRCTC का बिजनेस मॉडल क्या है। बेसिकली कंपनी टिकट अरेंजमेंट कराने का, प्रोवाइड करने का कामकाज करती है। इसके अलावा जो चाय आपको मिलती है एक्सप्रेस गाड़ियों में या फिर कहें हम जो प्लेटफॉर्म के ऊपर, वो भी IRCTC के द्वारा ही प्रोवाइड की जाती है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं रेल नीर, जो आपको वाटर की बोतल्स मिलती हैं ट्रेन में, वो भी IRCTC, मतलब कि काफ़ी फैला हुआ बिजनेस है। जो भी बंदा ट्रेन में सफ़र करता है वो इसके बिजनेस मॉडल के बारे में जानता ही होगा दोस्तों। इसके बाद अगर हम बात करते हैं इसके फंडामेंटल्स क्या है, देश की काफ़ी बड़ी कंपनी, देश की अगर हम बात करें सबसे बड़ा जो एम्प्लॉयर है वो IRCTC, अगर हम बात करें रेलवे से जुड़ा हुआ है तो रेलवे की ये कंपनी IRCTC। तो इसका अगर हम बात करते हैं मार्केट कैप की बात कर लेते हैं तो लगभग साठ हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है। बहुत बड़ा मार्केट कैप के साथ ये stock लिस्टेड हुआ हुआ है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं stock पी की, तो 72 का stock पी, काफ़ी महंगा stock है, लेकिन ये stock मोनोपोली है। और आगे अगर हम बात करें गवर्नमेंट सेक्टर में इतने अच्छे मार्जिन्स के साथ अगर कोई कंपनी हमको दिख रही है तो वो है सिर्फ IRCTC। इसी एक ही वजह है जिसकी वजह से ये इसका जो बिजनेस मॉडल है वही एक वजह है, क्योंकि ये मोनोपोली बिजनेस है तो ये इतने आपको stock भी हाई लग रहा है दोस्तों। इसके बाद अगर हम बात कर लेते हैं इसकी ROCE की, यानी कि रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की, तो वो 15.1% के आसपास है दोस्तों, काफ़ी अच्छी दिख रही है। एक गवर्नमेंट कंपनी होने के नाते अगर हम बात कर रहे हैं रिटर्न ऑन इक्विटी की, तो वो 14% के आसपास है, काफ़ी अच्छे हैं। इसके बाद अगर हम बात कर लेते हैं डेप्ट टू इक्विटी की रेशो की, तो वो भी देखिए दोस्तों 0.06, काफ़ी माइनर सा डेप्ट है। वो भी अगर हम देखेंगे थोड़ा सा डिटेल में जाकर तो वो भी आपको लगेगा भी ये डेप्ट थोड़ी है यार, ये तो बस कंपनी ने वैसे ही उठा रखा है सामान कुछ। इसके बाद अगर हम बात कर लेते हैं तो कंपनी के फंडामेंटल्स पे आ जाते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं profit loss statement की, तो जो इनका जो कारोबार था 2015 में लगभग 1000 करोड़ के आसपास हुआ करती थी ये कंपनी। उसके बाद कहाँ तक पहुंच चुकी है इस इस फाइनेंशियल ईयर में अगर हम बात करते हैं तो लगभग 2500 करोड़ की सेल कर चुकी है ये कंपनी। IRCTC ये कंपनी है 2500 करोड़ की सेल कर चुकी है। इतना इतना मतलब कि इनका बिजनेस है जो काफ़ी फैल रहा है। यहाँ पर अगर हम बात करते हैं, अगर ये कोविड ना आया होता तो ये सेल दोस्तों आपको लगभग पैंतालीस सौ करोड़ के आसपास दिखती, क्योंकि ये जो जो साल थे वो काफ़ी रिस्ट्रिक्शंस लगे हुए थे। कोई ये वाली ट्रेन नहीं चलेगी, इस एरिया में ट्रेन नहीं चलेगी, ये लोकल नहीं चलेगी, ये शताब्दी नहीं चलेगी, काफ़ी रिस्ट्रिक्शन लगे थे। इसी वजह से इसकी जो सेल थी वो ड्रॉप आउट हुई थी। वहीं पर जहाँ पर यहाँ पे ये सेल ड्रॉप हुई थी तो तब तो मतलब कि सभी जो यूनिट थे, सभी फैक्ट्रियाँ थी वो सभी बंद थी। डेढ़ दो महीने बाद जो सारा लॉकडाउन ओपन भी हो गया था, लेकिन जो ट्रेन्स थी वो नहीं चली थी दोस्तों। तो जैसे ही ये 2022 फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट, 2023 जो फाइनेंशियल ईयर है वो स्टार्ट हुआ, तो सारी ट्रेन्स मतलब कि स्टार्ट हो चुकी थी। तो उसकी वजह से हमको देखने को मिला है, लोगों ने इधर को घूमना स्टार्ट कर दिया था, ट्रैवलिंग स्टार्ट हो चुकी थी, नॉर्मल हो गई थी लाइफ। तो उसकी जो इम्पैक्ट था हमको देखने को मिल रहा है, अभी सेल इनकी जो 2500 करोड़ के आसपास पहुँच चुकी है। अगर हम बात करते हैं Operating Profit Margin की दोस्तों, ये देखिए तीस, चौबीस, पैंतालीस परसेंट के आसपास operating profit margin company maintain कर रही है। कोई गवर्नमेंट कंपनी हो, भारत में लिस्टेड हो, वो इतने मार्जिन के साथ, Operating Profit Margin के साथ कामकाज करती हुई आपको दिखाई दे, तो इसका मतलब है उस कंपनी को तुरंत ही उठा लेना चाहिए दोस्तों। इसके बाद अगर हम बात करते हैं Net profit की दोस्तों, तो तब हुआ करता था लगभग एक सौ इकतीस करोड़ के आसपास। 131 करोड़ का जो इनका Net profit था 2015 में, वो बढ़कर पहुंच चुका है लगभग 800 करोड़ के आसपास। 800 करोड़ मैसिव जंप, यानी कि लगभग सात गुना के आसपास, छः सात गुना के आसपास जो Net profit बढ़ा है दोस्तों। इसके बाद अगर हम बात करते हैं बैलेंस शीट की, तो जो रिजर्व इनके 400 करोड़ के आसपास हुआ करते थे ना दोस्तों, वो पहुंच चुके हैं सत्रह करोड़ के, सत्रह सौ करोड़ के आसपास। इतने मैसिव जंप्स हुए हैं इनके रिजर्व में। इसके बाद अगर हम बात करते हैं बोरिंग की, तो आपको बोरिंग यहाँ पर थोड़ी बहुत दिख रही है जो लगभग है 107 करोड़ के आसपास। अगर हम बोरिंग पे क्लिक करते हैं तो हमको दिखाई दे रही है जो लीज लाइबिलिटीज हैं बस वही है कंपनीज के ऊपर, और कंपनी चाहे तो आज के आज ये सारा डेट नील कर सकती है। हो सकता है ये फाइनेंशियल ईयर 2023 में ये सबको आपको ये जो डेप्ट है वो नील, ये जो लाइबिलिटी है वो नील होती है आपको दिखाई दे सकती है आने वाले साल में। इसके बाद अगर हम बात कर लेते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न की दोस्तों, तो शेयर होल्डिंग जो पैटर्न है उसके मुताबिक जो प्रमोटर के पास है वो लगभग 67% के आसपास की होल्डिंग है। अगर हम एफ आई आई और डी आई की बात कर लेते हैं तो उनके पास, पास लगभग साढ़े ग्यारह बारह परसेंट के आसपास की होल्डिंग है। लेकिन जो पब्लिक है दोस्तों उसके पास सिर्फ 21% की होल्डिंग है, मतलब कि 100 में से सिर्फ तीस लोग ही, इक्कीस लोग ही ऐसे हैं जिनके पास ये IRCTC का शेयर है। तो बहुत ही कम हाथों में शेयर है, इसी वजह से है जिसके पास भी ये शेयर है वो बेचना नहीं चाहता और जिसको मिल रहा है वो खरीदने के लिए उतावला हो जाता है और ये शेयर बहुत ही कम गिरता है। अगर हम बात करें, अगर हम इसके चार्ट पे जाएंगे तो आपको देखने को मिलेगा ये एक कंसोलिडेशन जोन में था काफ़ी, काफ़ी महीनों से। तो आइए हम देख लेते हैं, सबसे पहले बात करते हैं चार्ट के बारे में, क्योंकि ये फंडामेंटल्स तो हमने देख लिए। इसके बाद अगर हम बात करते हैं, सबसे पहले चार्ट की बात करते हैं, तो उससे पहले हम बात करेंगे KPIT के बारे में। KPIT stock दोस्तों हमने लगभग एक महीने पहले आपको बताया था, एक Fundamental analysis के थ्रू वीडियो बनाई थी, उसके अंडर हमने ये stock उठाया था। लगभग पाँच सौ सत्तर और छः सौ रुपये के बीच में हमने इसको बाय करने के लिए कहा था, तब ये उसी रेंज के आसपास बाय भी हो रहा था। और इसके जो लेवल्स हमने बताए थे, जो टारगेट बताया था, वो लगभग सात सौ पैंतीस रुपये का आसपास बताया था, जो कि बहुत ही जल्द अचीव होने वाला है दोस्तों, क्योंकि जो इसने हाई लगाया था वो लगभग सात सौ अठारह रुपये का लगा दिया था शुक्रवार के दिन। इसके बाद अगर हम बात करते हैं तो जो इसका टारगेट है बहुत ही अच्छे से अचीव होने वाला है। ये देखिए दोस्तों, हमको दिखा देते हैं, ये देखो KPIT टेक्नोलॉजी का हमने शेयर बताया था, जो कि एक महीने पहले हमने इसकी एडवाइस दी थी, तो वो अपने टारगेट को अचीव करने वाला है दोस्तों। इसीलिए हम कहते हैं भी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए करिए, ताकि आपको हर जो नोटिफिकेशन है वो आपको मिल जा सके और आपको कि कोई भी वीडियो आप मिस ना कर सके। इसके बाद अगर हम बात कर लेते हैं IRCTC के बारे में, तो जो IRCTC का चार्ट है आप देख सकते हैं, सेम चार्ट आपको KPIT टेक्नोलॉजी का भी देखने को मिलेगा। ये देखिए दोस्तों, यहाँ से गिरावट शुरू हुई, गिरावट के बाद ये देखिए इतना बड़ा थोड़ा सा कंसोलिडेशन और थोड़ा सा अगर हम बात करें थोड़ा सा यहाँ पे हायर, हायर लो कह सकते हैं, वो वाला पैटर्न हमको देखने को मिलता है। यहाँ पर भी ये देखिए, यहाँ से गिरावट स्टार्ट होती है और यहाँ पर फिर थोड़ा सा कंसोलिडेशन और हायर हाइज बनाता हुआ ये stock आपको ऊपर चलता दिखाई दे सकता है। अगर हम बात करते हैं इसकी बाइंग रेंज की, तो यहीं पर आपको ये बाइंग स्टार्ट कर देनी चाहिए, जो कि है लगभग सात सौ पैंतालीस रुपए के आसपास का ये जो लेवल है, उसी के आसपास का आपको खरीदारी कर लेनी चाहिए। लेकिन अगर हम बेस्ट प्राइस की बात करते हैं बाइंग की, तो वो होगी लगभग सात सौ से लेकर के सात सौ पैंतीस रुपए के आसपास की जो बाइंग है वो एक बेस्ट बाइंग जोन होगा। और इसके जो सबसे पहले टारगेट होंगे दोस्तों, तो सबसे पहला जो टारगेट होगा वो होगा सबसे पहला रेजिस्टेंस, यानी कि आठ सौ सत्तर रुपए के आसपास आपको ये stock जाता हुआ दिखाई दे सकता है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं सेकंड रेजिस्टेंस की, तो वो होगा लगभग नौ सौ सत्तर रुपए के आसपास। तो इन लेवल्स को अचीव करना IRCTC के लिए कोई मुश्किल नहीं है, क्योंकि दोस्तों अपनी मतलब कि अक्टूबर का एंड होने वाला ही है, एक नवंबर और दिसंबर जनवरी सिर्फ तीन मंथ रह गए हैं। यही है वो समय है जब जो स्मार्ट इन्वेस्टर हैं वो इन स्टॉक्स को बाय करते हैं, क्योंकि फरवरी 2024 में जो बजट आएगा, दो 2023 में जो बजट आएगा तो ये स्टॉक अपनी रैली को निकाल चुके होते हैं। तब जो आम इन्वेस्टर होता है तब इसमें कूदते हैं जब इसकी लगभग 20 से 30% का रिटर्न दे चुका होता है। लेकिन आपको Stream of Dreams से जुड़े रहने का यही वजह है कि आपको जो स्टॉक है वो पहले मिल जाते हैं और आप जब तक वो उसको जो टीवी पे शो होता है भी यहाँ आप इसको बाय कर लीजिए, तब तक आप लगभग 10 से 15% का रिटर्न लेकर अपने पास बैठे रहते हो। तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलेगा। धन्यवाद दोस्तों।